हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। तो आइए शुरू करते हैं। आज का जो टॉपिक है दोस्तों, उस टॉपिक का नाम है कि difference between overdue receivable and overdue payable, यानी कि overdue receivable में और overdue payable में क्या अंतर है, आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे। ये हमारा कहाँ पे यूज आएगा दोस्तों, एक तो बेसिक नॉलेज के लिए हो जाएगा और दूसरा इसका हम टैली प्राइम में कैसे देखेंगे तो वो भी हम आपको बताएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला पॉइंट कि सबसे पहला पॉइंट आता है कि overdue receivable किसे कहते हैं। तो these are amount that a company is supposed to receive from its customer और क्लाइंट, यानी कि कुछ ऐसा अमाउंट जिसे क्या करना होता है, कंपनी को किसी दूसरे से रिसीव करना होता है। कंपनी को क्या करना होता है, किसी दूसरे से रिसीव करना होता है या लेना होता है, चाहे वो कोई कस्टमर हो सकता है या क्लाइंट हो सकता है। उसी को हम क्या कहते हैं, receivable या रिसीव कहते हैं, ठीक है, या receivable कहते हैं। क्लियर हो गया दोस्तों पहला पॉइंट है कि these are amount that a company is suppose to receive from its customer and client, यानी जब किसी कंपनी को अपने कस्टमर से या अपने क्लाइंट से पैसा लेना होता है उसको हम receivable कहते हैं। Next, when a customer fail to make a payment by the agreed upon due date, the receivable becomes overdue. It means क्या होता है, जब कोई कस्टमर किसी दिए हुए टाइम के अकॉर्डिंग अपनी पेमेंट कंपनी को देने के लिए क्या होता है, फेल हो जाता है, तो उस कंडीशन पे जो वो अमाउंट है वो क्या बन जाता है, overdue बन जाता है। ठीक है, क्या बन जाता है, वो overdue बन बन जाता है। क्लियर हुआ दोस्तों कि जब कोई कस्टमर किसी से लिया हुआ पैसा दिए हुए टाइम के अकॉर्डिंग नहीं दे पाता या वो देने में फेल हो जाता है, उस कंडीशन पे जो लिया हुआ पैसा कस्टमर का है वो क्या हो जाता है, overdue बन जाता है। क्लियर हुआ। Next, overdue receivable can impact a company's cash flow, यानी कि अगर कोई कंपनी से, कंपनी का क्या होता है, overdue receivable होता है, receivable क्या होता है, overdue हो जाता है, वो किस पे इंपैक्ट करता है, कंपनी की कैश फ्लो पे, and may require follow up action, और कंपनी को उस कंडीशन में क्या करने पड़ते हैं, एक्शन लेने पड़ते हैं। कैसे, जैसे कि अगर किसी कंपनी को किसी कस्टमर से पैसा लेना है तो उसके पास उसे क्या भेजना होता है, रिमाइंडर मैसेज, रिमाइंडर भेजना होता है। दूसरा, इनिशिएटिंग कलेक्शन प्रोसेस, और जो कलेक्शन प्रोसेस का यानी कि जो कलेक्शन प्रोसेस का क्या एक वे है, उस वे को क्या करता है, उनको फॉलो अप करना होता है। तो क्लियर हुआ दोस्तों overdue receivable क्या होता है। overdue receivable, सबसे पहले receivable पता करते हैं कि receivable क्या होता है। जब किसी कंपनी को किसी कस्टमर या किसी क्लाइंट से क्या लेना होता है, पैसा लेना होता है, तो हम उसको क्या कहते हैं, receivable कहते हैं। ये overdue कब बन जाता है, जब कोई कस्टमर किसी जिससे उसने पैसा लिया हो और जो टाइम दिया हो उस टाइम के अकॉर्डिंग वो पैसा क्या करता है, उसको नहीं दे पाता है या उस कंपनी को नहीं दे पाता है, तो उस कंपनी के लिए वो क्या बन जाता है, ओवरड्यू वो हो जाता है। ठीक है, और कंपनी क्या करती है ओवरड्यू receivable करने के लिए कि अपने क्लाइंट को हो चाहे कस्टमर हो, उसको क्या भेजती है, रिमाइंडर या मैसेज भेजती है, या जो उसका पैसे कलेक्ट करने का जो प्रोसेस है फिर उसको वो क्या करती है, फॉलो अप करती है। क्लियर हुआ? नेक्स्ट चलते हैं हम overdue payable में। नेक्स्ट आता है on, on the other hand overdue payable are amount that a companies owe to its supplier और वेंडर्स। यानी कि overdue payable क्या होता है, overdue payable वो अमाउंट होता है जिसमें क्या करना होता है, कंपनी को अपने सप्लायर को हो चाहे अपने वेंडर्स को, उनको क्या करना होता है, कंपनी को पैसा पे करना पड़ता है या जमा या देना पड़ता है। ठीक है, When a company does not make a payment to a supplier by the agreed upon due date, the payable becomes overdue. यानी कि जब कंपनी क्या करती है, किसी दिए हुए टाइम के अकॉर्डिंग अपने क्लाइंट को या अपने सप्लायर को या अपने वेंडर को पैसे नहीं दे पाती, तो वो उस कंपनी के लिए बैलेंस क्या बन जाता है, ओवरड्यू बन जाता है। क्लियर हुआ? Next point, overdue payable can strain relationship with suppliers and may lead to late payment fee और अदर कॉन्सिक्वेंसेस। यानी क्या कहता है कि ओवरड्यू क्या करता है, overdue payable कंपनी के साथ रिलेशन, वो जो सप्लायर के साथ रिलेशनशिप है उसको स्ट्रेन करता है। इट मीन्स क्या होता है कि वो बिगड़ने के रिलेशनशिप जो है वो बिगड़ने के चांसेस हो जाते हैं, और उस कंडीशन में क्या करना पड़ता है कि कंपनी को अगर वो टाइमली पेमेंट नहीं करती तो उस सप्लायर को लेट पेमेंट, लेट फी पे करनी पड़ती है, और कुछ अदर वेज हैं जो क्या करने पड़ते हैं, कंपनी को पे करने पड़ते हैं या उन फॉलोअप प्रोसीजर्स को फॉलो अप करना होता है। क्लियर हुआ दोस्तों कि ओवरड्यू क्या, overdue receivable क्या होता है, overdue payable क्या होता है। तो ये थी दोस्तों हमारी कुछ overdue receivable और overdue payable में वीडियो थी जिससे आपको क्लियर हो गया। आने वाली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि टैली प्राइम में कैसे आप overdue receivable देख सकते हैं और कैसे आप overdue payable देख सकते हैं। तो वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तों हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोस आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच दोस्तों।